हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको एक फ्लावर पोड बनाना सिखा रही हूँ सबसे पहले उसके लिए हमने थर्मा कोल का कप चाहिए उसके बाद आपके जो भी फेवरिट कलर आप उसका पानी में दे सकते हैं अब हमारा कप कलर हो चुका है और जब तक हम देखते हैं हमें फ्लावर कैसे बनाना है हमें फ्लावर बनाने के लिए दो पोडल की कैप स्टाइए एक चोटी एक बड़ी तो बड़े कैप से हमने यह फ्लावर कट कर रहा है चोटी कैप से हमने यह फ्लावर कर रहा है तो अब हम छोटे फ्लावर को बड़े फ्लावर पे पेस्ट कर लेंगे लूप से फ्लावर का सेंटर बनाने के लिए हम कोई भी शाइनिंग पेपर ले लेंगे उसका सरकल काट लेंगे पेस्ट कर लेंगे अब हम आइस्क्रीम स्टिक लेकर फ्लार के साथ इसको पेस्ट कर लेंगे देखिए हमारा फ्लार रेडी हो गया है अब हमारे कप का कलर भी सूप चुका है तब हम एक मैट स्टिक लेंगे और वाइट कलर लेंगे और फिर इस कपते डॉट्स बनाएंगे आप अपनी मर्जी से कोई भी डिजाइन बना सकते हैं अब हम इसमें कच्छे राइस जा लेंगे ताकि हमारा फ्लावर स्टेंड हो सके अब हम इस फ्लावर को इसमें स्टेंड कर देंगे ये बन गए हमारा फ्लावर पोर्ट बनाएंगे बनार फिर ऊक्टा बना नगी बनाएंगे झाएंगे